नमस्कार किसान भाइयों, आज हम आए हैं टमाटर के प्लाट पे। ये हमारे कृषक मित्र संदीप पाटीदार जी का खेत है और इस पे दो टमाटर की सबसे बड़ी समस्याएँ हैं जो टमाटर के पूरे के पूरे प्लाट को ख़त्म कर देती हैं। कई बार प्लाटों को छोड़ना पड़ता है, कई कई बार ऐसा होता है कि पत्तियाँ रह नहीं जाती, सिर्फ फ्रूट्स रह जाते हैं। और इस समय क्या है कि ठंड सही सी पड़ रही है, मौसम थोड़ा साफ़ है, लेकिन फिर भी देखिए इस पर पूरी तरह से लिप माइनर का अटैक है। ये आपको दिखाते हैं, ये देखिए पूरी पत्ती में, हर पत्ती पे लिप माइनर का अटैक, ये सांप जैसे जो बना होता है ना, ये लिप माइनर का अटैक हर पत्ती में है। और लिप माइनर एक बहुत छोटी सी ना दिखने वाली एक मक्खी होती है, और वो आके इस पे आ, शायद दिख रही है, ये आपको शायद दिख जाए एक सेकंड, ये है ना, ऐसी ही मक्खियाँ बहुत सारी होती हैं। ये क्या करती हैं, यहाँ आकर इस पे अंडे छोड़ देती हैं अपने, और वो अंडे से जब लार्वा बाहर निकलता है तो वो चलना शुरू करता है। और मैं कोई एक अच्छा सा प्लांट पत्ता देख लेता हूँ, बताता हूँ कैसे वो आ, जाता है। जैसे सभी में है लेकिन इनसे उड़ चुका है। हाँ, ये देखिए, जैसे ये ये है ना, तो यहाँ पे अगर ये लार्वा छूटता है तो ये पूरा ऐसे होते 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 इस कोने से बाहर निकल जाता है। और देखिए पूरे पत्तियों में दो तीन लार्वे छूटे थे तो उन्होंने पूरा अपना काम कर दिया है। और इन पत्तियों पे लिप माइनर के बाद जो है वो आना शुरू हो जाता है ब्लाइट। ब्लाइट कैसे शुरू हो जाता है आना कि आपको रात को इसमें ओस पड़ती है या फिर बादल होते हैं तो धुआरी पड़ती है, तो पानी की जो बूंदें होती हैं वो धीरे धीरे जमना शुरू हो जाती है। क्यों? क्योंकि जो पत्ता है, पत्ता बहुत कोमल होता है इसका, और कोमल कोमल पत्तों पे जब दाग रह जाते हैं, मतलब जहाँ पे उसने लिप माइनर ने अपना रेंगना शुरू किया और पत्ती को खाना शुरू किया, वहाँ पत्ते का नर्वस सिस्टम जो होता है कमज़ोर हो जाता है। और जब नर्वस सिस्टम कमज़ोर हो जाता है तो उस पर पानी जमने लगता है और धीरे धीरे ये ब्लाइट शुरू हो जाती है। जैसे ये इस पर देखिए ये ब्लाइट है जो लेट ब्लाइट भी है, लेकिन साथ साथ इसके स्पॉट ब्लाइट जो ये जो बीच बीच में धब्बे हैं, ब्लाइट को कैसे पहचाने अपन? तो ब्लाइट को पहचानने का तरीका, जैसे ये पत्ता है तो ये काला होता है, इसके जो बॉर्डर होता है, जैसे ये ऊपर बॉर्डर है, है ना, ये हल्का हल्का पीला, जैसे आप ये समझिए कि आ, आ, कागज़ अखबार पढ़ रहे हो आपका पानी गिर जाए तो वो थोड़ा सही सी फैल सी जाती है, एकदम वही पूरा सिस्टम है। देखिए हर जगह देखिए आप ब्लाइट को पहचानने का सबसे अच्छा तरीका कि ये ब्राउन ब्राउन हो जाता है और ब्राउन की ये ऊपर येलो रहता है, जो बॉर्डर इसका फैलता है वो येलो फैलता है। ब्लाइट एक ऐसा रोग है जो पूरी तरह से प्लाट को ख़त्म कर देता है। आपने कई बार देखा पूरे ऐसे पत्ते शुरू हो जाते हैं और नीचे से शुरू हो जाता है। देखिए इन प, ये देखिए अब नीचे वाले प्लाटों में ये देखिए बहुत ज़्यादा हो गया और पत्तियाँ ये ख़त्म हो गई हैं, पूरी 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 पत्तियाँ ये ख़त्म हो रही हैं।
तो ये ब्लाइट ही है जो इसको पूरी तरह से प्लाट को धीरे धीरे ख़त्म कर लेता है। अभी टमाटर का अच्छा रेट है और टमाटर में बहुत ज़्यादा एक्सपेंड करने से लोग डरते हैं क्योंकि ये ऐसा होता है कि अभी पचास रुपये, तीस रुपये, दस रुपये, बीस रुपये किलो चलता है, अचानक दो रुपये किलो हो जाता है। तो टमाटर पे खर्च करने से लोग बचते हैं, लेकिन जब रेट रहता है तब खर्च करते हैं। तो कैसे आ, कम बजट में और देख रेख करके इसको कैसे बचाया जा सकता है? तो आप को ये कुछ अभी इस प्लाट में देखिए ये बीमारी बढ़ चुकी है पूरी तरह से और इसमें 10-12 दिन से कुछ स्प्रे नहीं हुआ था। उसके पहले इस पर अलीका वगैरह का स्प्रे हुआ था, एम्प्लिको का भी हुआ था, लेकिन अभी नहीं हुआ। तो अब हम क्या करने जा रहे हैं, इस पर क्या डलवाने जा रहे हैं और सात दिन बाद इस पर फिर क्या डलवाएंगे और प्लाट कैसे ग्रो करता है, इतना बीमार होने के बाद प्लाट कैसे आगे बढ़ता है, इसको दिखाएंगे, है ना। अभी एक एक प्लाट में हमने पहले भी इसको दिखाया है आ, लेकिन उसका वीडियो नहीं बना पाए थे, इसलिए वीडियो बना रहे हैं। जैसे ये स्टिकर करके है, एक बायो इंसेक्टिसाइड है, अच्छा टेक्निकल है और बेहतरीन रिजल्ट आते हैं इसके ईल, ईल में। और ये इस पे काम करेगा अपनी इस मक्खी पे जो lipminar का ये पूरा ताना बोना बुनती है। तो ये क्या है, इंसेक्ट और सभी तरह के इंसेक्ट पे काम करता है स्ट्राइक, स्ट्राइक इसलिए इसको लेके आए हैं। स्ट्राइक इस पे क्या है कि मक्खी को भी मारेगा और इसकी इल्ली को भी, जो छोटी सी इल्ली होती है उसको भी मारेगा, इसलिए इसको स्ट्राइक का प्रयोग कर रहे हैं। साथ में आ, हम इस ब्लाइट के लिए ये clsl company का दादू बार है, हेक्साकोनाजोल पचहत्तर परसेंट सिस्टमेटिक इंसेक्टिसाइड। हाँ, याद रखेंगे कि इंसेक्टिसाइड भी सिस्टमेटिक चाहिए और फंगिसाइड भी सिस्टमेटिक चाहिए इसमें, तभी ये काम होता है। इसके साथ साथ छोटा सा कॉम्बो मिलाने के लिए हम कार्बेंडाजाइम और मैंकोजेब का लेके आए हैं। मैंकोजेब ब्लाइट के लिए बहुत ज़्यादा काम करता है और मैंकोजेब की बहुत ज़रूरत होती है क्योंकि कांटेक्ट सीधे पड़ने के बाद काम शुरू हो जाए, इसके लिए कार्बेंडाजाइम और मैंकोजेब जो कि दोनों एक सिस्टमेटिक वो फंगिसाइड है और एक आ, अपना कांटेक्ट फंगिसाइड है, इसलिए दोनों का कॉम्बो मिलाना ज़रूरी है। दादू बार के आ, जो हेक्सा है वो काफ़ी लंबे समय तक सिस्टमेटिक काम करता है और लंबे समय तक के रिजल्ट के लिए हमने दादू बार का इस्तेमाल किया है और इंस्टेंट रिजल्ट के लिए हमने कार्बेंडाजाइम मैंकोजेब का इस्तेमाल किया है। और साथ ही साथ में इसमें रखा है हमने एक एंटीबायोटिक। देखिए एंटीबायोटिक है इसमें, ये भी clsl company का है, बेंटो करके। आप चाहो तो बेलिडामाइसिन ले लो और चाहे तो स्पेक्ट्रोसाइक्लिन ले लो, जो आपके पास सुविधा है आप उसको ज़रूर डालें क्योंकि एंटीबायोटिक डालना ज़रूरी है। अभी मौसम में लगातार बदलाव है, तीन दिन पहले बहुत बादल थे, अभी दो तीन दिन की ठंड है, फिर शायद बादल आने की संभावना है, तो लगातार मौसम बदल रहा है, इसलिए उसकी ज़्यादा ज़रूरत है। साथ में क्या है, माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की कमी हो जाती है फ्रूटिंग में, साइज़ में, और देखिए नीचे मैग्नीशियम की कमी भी दिख रही है क्योंकि पत्ते काफ़ी पीले पीले हो रहे हैं, इसलिए हमने एक माइक्रोन्यूट्रिएंट्स के लिए ये महालक्ष्मी बायोजिन का एमिन एमिनेक्स थर्टी टू लिया है।
M N X thirty two इसका इस्तेमाल किया है और अभी इसका इस्तेमाल हम कर रहे हैं इस प्लाट पे और बताएँगे कि कैसे अगले आने वाले 10 से 15 दिनों में जब इसका रिटर्न दूसरा बार स्प्रे होगा, ये प्लाट कैसे सुधरता है और पूरी इसकी दूसरी या तीसरी वीडियो भी लगातार बनाएँगे हर पाँच पाँच दिनों में। और आपके प्लाट में क्या समस्या है, आप किन समस्याओं से जूझ रहे हैं, आप कौन सी चीज़ों का स्प्रे कर रहे हैं, उनको ज़रूर आप कमेंट बॉक्स पर लिख कर बताएँ, क्योंकि इस पे इसके पहले बेनीबिया का स्प्रे हुआ था पंद्रह दिन पहले और बहुत ज़्यादा महंगा हो जाता है। हालांकि रिजल्ट उसके शानदार हैं, डेलीगेट के भी रिजल्ट शानदार हैं, लेकिन दरअसल जब आप ये देखिए, ये ये लिप माइनर, ये देखिए अभी इस पर लार्वा काम करना शुरू किया है। इतनी छोटी, इतना छोटा लार्वा होता है कि इसको देखा नहीं जा सकता, पकड़ में नहीं आता, ठीक है। तो ये इस पे चूँकि उसके भी रिजल्ट अच्छे हैं, लेकिन ये हो जाएगा आपका लिप माइनर में तो काम करेगा, लेकिन ब्लाइट में काम नहीं करता। अब ब्लाइट में टिल्ट डालिए आप सिंजेंटा का, या आ, या फिर आप कोई भी महंगे महंगे फंगीसाइड डाल सकते हैं, नेटियो डाल सकते हैं बाहर का, कस्टूडिया डाल सकते हैं, लेकिन मैंकोजेब इसमें बहुत ज़्यादा कारगर है, मतलब सबसे ज़्यादा कारगर मैंकोजेब होता है। इसलिए हमने मैंकोजेब के साथ एक पचहत्तर परसेंट सिस्टमेटिक डाला है, ताकि मैंकोजेब जो वर्तमान अभी प्रेजेंट में फंगस है उसको रोके और हेक्साकोनाजोल उसको लंबे समय तक बना के रखे। ये देखिए पूरी तरह से फ्रूट्स ख़राब होने लगे हैं, जिसके कारण हमने माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का स्प्रे इस पर सजेस्ट किया है। साथ ही साथ नीचे थोड़ा सा खाद चलाइए, आपका कोई कोई भी प्लाट हो, इसमें भी खाद काफ़ी समय से नहीं चला, तो इस पर हमने नीचे खाद चलाने के लिए सजेस्ट किया है पाटीदार जी को। और आप अभी क्या दवा यूज़ कर रहे हैं, किसका क्या रिजल्ट मिला, अगर आप कुछ अपने अनुभव शेयर करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स पर लिखकर ज़रूर शेयर करें। जब मिलते हैं आपको अगले प्लाट में किसी अच्छे टेक्निकल के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।